हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दावतों में बनाई जाने वाली chicken की एकदम सॉफ्ट मखमली सी एकदम रिच फ्लेवर वाली chicken की ग्रेवी की रेसिपी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, दावतों में ज़रूर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच प्याज़ों को रफली चॉप करके लिया है, दो टमाटर लेंगे और एक किलो के करीब chicken लेना है। मसाले में पाँच से छः इलायची, एक टेबल स्पून ब्लैक पेपर, लौंग लेंगे सात से आठ, दालचीनी, तेज़पत्ता और एक टीस्पून के करीब जीरा लेना है। एक पैन में चार टेबलस्पून के करीब तेल डालेंगे। जो हमने प्याज कट करके रखी थी वो प्याज भी ऐड करना है। तीस से चालीस सेकंड के लिए तेल में अच्छे से फ्राई करना है प्याज़ों को। उसके बाद गरम मसाला डालें। उसके बाद काजू लेना है या बादाम भी ले सकते हैं, आठ से दस काजू नहीं तो बादाम लेना है। अच्छे से है ना दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है प्याज़ों को। तो यहाँ पर देखिए chicken को अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर ले। उसके अंदर मैंने रेड फूड कलर का भी इस्तेमाल किया है ताकि अच्छे से कलर आ जाए। तो अभी हम यहाँ पर chicken को फ्राई करेंगे। ये नमक डाल रही हूँ, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। मैंने ए, आ, एक और आधा यानी मैंने हाफ टी स्पून के करीब नमक डाला है। दो टेबल स्पून के करीब तंदूरी chicken मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करें और मैरिनेशन के लिए आपने यहाँ पर बीस से पच्चीस मिनट के लिए रखना है। अब यहाँ पर देखिए दो मिनट हो गया है प्याज़ों को अच्छे से फ्राई करते हुए। तो जो हमने दो टमाटर को कट करके रखा था वो भी ऐड करना है, क्योंकि हम इसको सारी प्याज़ों को हमने पीसना है बाद में, इसलिए टमाटर आप बड़ी साइज़ के भी कट करके डाल सकते हैं। उसके बाद तीन टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर भी अच्छे से फ्राई करना है चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि अदरक लहसुन की स्मेल निकल जाए, रॉ स्मेल। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके का कलर आ जाए। प्याज़ों का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, नहीं तो ग्रेवी का कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद बड़ा पैन लेना है, उसके अंदर तीन टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड करेंगे। तेल अच्छे से गर्म कर ले। उसके बाद chicken जो मैरिनेट करके रखा था वो भी इस तरीके से फ्राई करना है। तो पहले ही chicken को अच्छे से आप मैरिनेशन के लिए रख देना है ताकि chicken के अंदर अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। उसके बाद देखिए तीन से चार मिनट हो जाए ना, उसके बाद chicken को अलट पलट करते हुए अच्छे से कुक करना है। तो यहाँ पर ज़ीरा राइस के लिए तैयारी हो रही है, जिसके लिए एक पतीले में तीन टेबलस्पून के करीब तेल डालेंगे, एक प्याज, एक टेबल दो टेबल स्पून ज़ीरा, ब्लैक ब्लैक पेपर, लौंग और इलायची डालेंगे। इलायची तीन से चार ले, लौंग भी तीन से चार लेना है, एक टेबल स्पून के करीब ब्लैक पेपर लेना है। अच्छे से भून लेना है। यहाँ पर कलर प्याज का कलर चेंज होने तक अच्छे से फ्राई करना है। जब प्याज का कलर अच्छे से चेंज हो जाए उसके बाद पानी डालकर उसमें नमक डालें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और जब पानी को बॉईल आ जाए उसके बाद आप आप अपने हिसाब से चावल को ऐड कर सकते हैं, जितनी क्वांटिटी में आप चावल बना रहे हैं। तो पानी को अच्छे से बॉईल होने दें, उसके बाद चावल ऐड करें। इस पतीले को हम साइड में रख देते हैं जब तक चावल भी बॉईल होते रहेंगे, हमारा chicken भी अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए chicken को इस तरीके का कलर आने दें। एटी टू नाइन्टी परसेंट तक chicken को कुक करना है फ्राई करते वक्त ही, और गैस का फ्लेम ऑफ कर दे। उसके बाद एक वेसल लेना है, चार टेबलस्पून के करीब या अपने हिसाब से तीन टेबलस्पून तक तेल डालें। उसके बाद जो प्याज टमाटर को हमने पीस कर रखा था उसकी प्यूरी भी डालना है, अच्छे से मिक्स करें। और जो हमने chicken को मैरिनेट करके रखा था ना उसके मसाले को भी मैंने पानी डालकर मिक्स किया है। दही डालना है, दही की क्वांटिटी एक कप के करीब है यहाँ पर।
तो ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है। तो यहाँ पर मसाले को हमने क्योंकि प्याज हमने ऑलरेडी कुक किया है ना तो ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद एक टेबल स्पून के करीब या आप अपने हिसाब से एक table spoon red chilli powder डालें, धनिया पाउडर एक टेबल स्पून के करीब डालना है और अच्छे से मिक्स करते जाना है। रेड चिली पाउडर की क्वान्टिटी आप अपने हिसाब से ले लें, एक टीस्पून के करीब, यानी कलर अच्छा आने के लिए हल्दी डाला है। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करते रहें और रेड फूड कलर का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि जो ग्रेवीज़ होती है वो रेड कलर में बहुत खूबसूरत सी लगती है। तो इस तरीके से आपने मिक्स करते जाना है। नमक डालें क्योंकि हमने chicken के मैरिनेशन में नमक डाला है और ग्रेवी का नमक बाकी है, तो नमक डालकर अच्छे से मिक्स करें। पकाने के लिए रखना है छः से सात मिनट के लिए। यहाँ पर देखिए ग्रेवी को चख कर देखना है, ग्रेवी पकी है या नहीं पकी है। सात से आठ मिनट के लिए पकने देना है। उसके बाद देखिए ग्रेवी अच्छे से कुक हो चुकी है। उसके बाद जो chicken हमने फ्राई करके रखा था वो chicken को भी ऐड करना है। chicken के साथ ग्रेवी को और पाँच से सात मिनट के लिए पकने देना है। दावतों में हमें chicken की बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में ग्रेवीज़ चाहिए होती है कि तो इस रेसिपी को आप इस क्वांटिटी के साथ बनाएं, बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी बनके आपकी तैयार हो जाएंगी और कम मेहनत में कम वक्त में बनके तैयार हो जाएंगी। तो ज़रूर ट्राई करें इस chicken की ग्रेवी को। तो यहाँ पर आपने पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से chicken को और कुक करना है ताकि जो नाइन्टी परसेंट तक हमने chicken कुक किया था वो हंड्रेड परसेंट तक कुक हो जाए। दो टेबल स्पून के करीब chicken मसाला ऐड करेंगे, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। बटर डालें, दो क्यूब के करीब बटर डालकर अच्छे से मिक्स करना है। और यहाँ पर अगर आपके पास कोयला अवेलेबल है तो कोयले का स्मोक ज़रूर दे, और मेरे पास कोयला अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने कोयले का स्मोक नहीं दिया। आप चाहे तो कोयले का स्मोक दे सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सी रिच फ्लेवर वाली ग्रेवी आपकी तैयार हो जाएंगी। मलाई को ऐड कर सकते हैं या क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपकी ये रेसिपी बिल्कुल रेडी है, आप ज़रूर ट्राई करें। और अगर ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो जब तक आप अपना खूब सारा ख्याल रखना, लाइक भी ज़रूर करें, कमेंट्स भी ज़रूर करके बताएं। तो चलिए अल्लाह हाफिज़।